तो अगर जो लोग अपने पैक्स में अगर अपना नाम को जुड़वाना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी की बात आई हुई है कि वो लोग अब अपने जो एरिया होता है उसमें अपने पैक्स में नाम को जुड़वा सकते हैं। उसे किस प्रकार से जुड़वाना है, उसका ऑनलाइन किस प्रकार से करना है, तो उसकी जो प्रक्रिया है वो आपको हम बताने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो आपका इंटरफेस दिखाई दे रहा है तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आएगा, जिसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आ जाइएगा। यहाँ पे आने के बाद ये जो आपका सहकारिता विभाग है, इसका ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं से आप लोग अपने पैक्स के लिए नाम को जुड़वा सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाने के बाद जो यहाँ पे लिखा हुआ है यूजर आईडी और पासवर्ड पाने के लिए यहाँ क्लिक करें, तो आपको पहले यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो आप जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है कि यहाँ पे आपका उम्र 18 वर्ष होना चाहिए, आपका जो भी है तो पैक्स का सदस्य नहीं होना चाहिए। तो इस सबको जो भी आपका चेक बॉक्स दिया हुआ है तो सबको आप लोग इस प्रकार से टिक कर दीजिएगा, मतलब कि यहाँ पे नीचे चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा हो गया। अब यहाँ पे जो लिखा है नेक्स्ट का ऑप्शन, तो हमें इस पर क्लिक करना होगा। देखिए हम यहाँ पे जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो रजिस्ट्रेशन पेज है यूजर आईडी पासवर्ड के लिए वह खुल करके आ जाएगा। तो हमें जो यहाँ पे जिला दिया हुआ है इसमें हमें अपने जिला को सिलेक्ट करना है। क्लिक करेंगे, आपका जो भी जिला होगा उसे यहाँ से कर लीजिएगा सिलेक्ट। जिला के बाद जो आपका अनुमंडल होगा तो क्लिक करके अपने अनुमंडल को कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे जो आपका प्रखंड होगा तो क्लिक करके आपका जो भी प्रखंड होगा उस प्रखंड को कीजिएगा सिलेक्ट। और यहाँ पे जो आपका पैक्स होगा तो आपका पैक्स कहाँ का है उस पैक्स को यहाँ से कर लीजिएगा। फिर उसके बाद देखिए आपका जो भी है यहाँ पे ये सब यहाँ पे जो दिया हुआ है गांव का नाम दिया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करके जो भी विलेज होगा उस विलेज को यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो आपका नाम होगा, जो आवेदक का नाम है उसे यहाँ पर इंग्लिश में लिखना है और यहाँ पे हिंदी में हो जाएगा। अगर हिंदी में नहीं होता है तो आप गूगल इनपुट टूल्स का सहारा ले सकते हैं। और यहाँ पे पिता का नाम है, यहाँ पे इंग्लिश में और यहाँ पर हिंदी में ये हो जाएगा। यहाँ पे जन्म की तारीख मतलब जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसे यहाँ पे लिखिएगा। और यहाँ पे कोटि पर क्लिक करके आप जिस कास्ट से बिलोंग करते होंगे, यहाँ पे सामान्य ओबीसी एसटी एसटी, तो आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। और यहाँ पे जो भी आपका लिंक होगा उसे क्लिक करके यहाँ पे पुरुष पे क्लिक कर दीजिएगा। तो इतना होने के बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी देना है। जो आपका ईमेल आईडी होगा ये कोई कंपलसरी नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप ईमेल आईडी दीजिए तो बेटर रहेगा। और यहाँ पे मोबाइल नंबर को लिखना है जो कि यहाँ पे कंपलसरी है। जो मोबाइल नंबर यहाँ पे दीजिएगा उस पर ओटीपी जाएगा। तो इसे यहाँ पे जो ही नंबर दीजिए जो आपका चालू होगा करंट टाइम में ओपन होगा। अब देखिए इतना करने के बाद नीचे आएगा तो अपने मर्जी के अनुसार यहाँ पे पासवर्ड को सेट करना है, कुछ कैपिटल लेटर, कुछ स्मॉल लेटर, कुछ स्पेशल कैरेक्टर। तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग पासवर्ड को सेट कर दीजिएगा। उसी को कंफर्मेशन के लिए इस बॉक्स में भी लिखना है। और यहाँ पे लिखने के बाद यहाँ पे जो लिखा हुआ है कैप्चा, तो उस कैप्चा को इस बॉक्स में लिख करके यहाँ पे जो लिखा है रजिस्टर, तो आप लोग इस पर क्लिक कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पे हम फटाफट भर लेते हैं।
तो हम जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक किए हैं तो यहाँ पे हमारा कुछ इस प्रकार से मैसेज आ गया। तो यहाँ पे हमारा यूजर दिखा रहा है और जो हमारा पासवर्ड है वो यहाँ पे दिखा रहा है, तो ऐसे आपका दिखाएगा। अब इसके बाद देखिए आईडी और पासवर्ड मिलने के बाद जो यहाँ पे ऊपर जो लिखा रहेगा यूजर आईडी, इसमें हमें जो आईडी मिला है उसे लिखना है और जो पासवर्ड में जो हम पासवर्ड बनाए थे उसे लिख करके यहाँ पे कैप्चा लिख करके यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। तो हम जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो जो हमारा अगला इंटरफेस है तो कुछ इस प्रकार से खुल करके हमारे सामने आएगा। तो यहाँ पे हमें जो मेंबरशिप फॉर्म को फिलअप करना है वह खुलेगा। जैसे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो पहला स्टेप कुछ इस प्रकार से आएगा। तो हमें यहाँ पे मेंबरशिप फॉर्म को अप्लाई करना है। देखिए नीचे आते हैं और यहाँ पे देखिए जो ही हम क्लिक करेंगे मेंबरशिप फॉर्म पे, जैसे यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है इस पे हम जो ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का फॉर्म खुलेगा जिसमें हमें जिला, अनुमंडल, यहाँ प्रखंड, पैक्स, ये सब जो बेसिक डिटेल्स है उसे यहाँ पे लिखना होगा। और यहाँ पे देखिए नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखना होगा कि आपका कुल जो खेती है वह खेती के योग्य भूमि कितना है, तो यहाँ पे उसका विवरण को लिखना होगा। तो यहाँ पे एकड़ में दिया हुआ है, तो आपका जो खेती होगा, जो आपका भूमि होगा खेती योग्य, तो उसे यहाँ पे एकड़ में लिख दीजिएगा। और यहाँ पे डिसमिल में कितना हुआ और डिसमिल में यहाँ पे लिखाएगा। और इस प्रकार से नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखा है शेयर संख्या, तो अगर उसमें आपका कोई शेयर होगा तो उसे यहाँ पे लिखिएगा, अगर आप खुद ही होंगे तो यहाँ पे वन कर दीजिएगा। अब इसके बाद यहाँ पे वर्तमान पता का ऑप्शन खुल के आएगा, जैसे आपको यहाँ पे दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे आपका वर्तमान पता रहेगा, तो यहाँ पे आपका जो भी वर्तमान पता होगा उसे लिखिएगा। यहाँ पे वार्ड लिखाएगा और यहाँ पे वहाँ का पिन कोड लिखाएगा। अब इतना करने के बाद नीचे आइएगा तो देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आपका अस्थायी पता दिया हुआ है। जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे अस्थायी पता में आपका जो भी अस्थायी पता होगा, मतलब परमानेंट एड्रेस होगा, उसे यहाँ पे लिखिएगा। यहाँ पे वार्ड, यहाँ पे पिन कोड और यहाँ पे जो भी अगर व्यक्ति का नाम होगा उस व्यक्ति का नाम और यहाँ पे ये जो बेसिक डिटेल्स है वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को लिख दीजिएगा। इतना होने के बाद यहाँ पे जो लिखा है अप, जो अपडेट, उसे पे क्लिक कीजिएगा। तो अब जैसे ही अपडेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो सेकंड स्टेप है तो यहाँ पे आपका खुल करके आएगा, जो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दिखाएगा। तो यहाँ पे जो टिक हो जाएगा, मतलब कि ये हमारा हो चुका है। तो जब हमारा दो स्टेप हो जाएगा क्लियर, तो उसके बाद जो यहाँ पे अब जो अगला आएगा तो वो हमारा दस्तावेज अपलोड का आएगा। तो यहाँ पे हमारा दस्तावेज अपलोड का आएगा, तो इसमें हमें अपना फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना है। तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपका देखिए जो अगला आएगा तो यहाँ पे आपको फॉर्म और सब कुछ यहाँ पे अपलोड करना है। तो नीचे आते हैं, जैसे यहाँ पे जो हम अपलोड कर चुके हैं तो यहाँ पे हमारा दिखा रहा है जो आपका साइज, जो हमारा फोटो का साइज होगा वो हमारा कम से कम पचास के बी के नीचे होगा, पचास के बी से ऊपर होता है तो यहाँ पे अपलोड नहीं लेगा। तो यहाँ पे अपडेट पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ पे जो आपका सिग्नेचर होगा उसे यहाँ पे बीस के बी से नीचे यहाँ पे बना करके यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा और यहाँ पे गो होम पर क्लिक कीजिएगा तो आपका अगला स्टेप कुछ इस प्रकार से आएगा।
कि यहाँ पे अब आपको दस्तावेज अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। जैसे यहाँ पे जो लिखा हुआ है दस्तावेज अपलोड, इस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पर तो आपका ये स्टेप खुल करके आएगा। तो यहाँ पे दस्तावेज में आपका जो आधार कार्ड होगा उसे यहाँ से अपलोड करना होता है। तो यहाँ पे चूज पे क्लिक करके अपना जो भी पहचान पत्र होगा, आधार कार्ड होगा, उसे यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। जो नीचे आवासीय प्रमाण पत्र दिया हुआ है इसमें भी आपका आधार कार्ड ही अपलोड होगा। तो ये होने के बाद यहाँ पे सेव पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे गो होम पर क्लिक कीजिएगा। तो जैसे ही गो होम पर क्लिक कर दीजिएगा तो जो अगला स्टेप आएगा तो यहाँ पे आपका जो जो पहले से पैक्स में जिनका नाम ऐड है वो लोग का यहाँ पे रिकॉर्ड को पूछता है। अगर आपका जो भी पैक्स का जो सदस्य है पहले से, अगर वो अगर सहमति नहीं करते हैं, यहाँ पे अपना नाम नहीं देते हैं, तो आप पैक्स में ऐड नहीं हो पाएगा। तो जो भी आपका पैक्स होगा उसमें का जो किसी भी मेंबर का यहाँ पे आपको नाम लिखना है, जैसे यहाँ पे दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे उनका नाम लिखना है। नाम लिखने के बाद यहाँ पे उनके पिताजी का नाम लिखना है, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे पैक्स के सदस्य का नाम लिखना है और यहाँ पे जो अध्यक्ष हैं, जो सदस्य हैं पैक्स के पिता का, उनका नाम लिखना है। तो इस तरह से दो लोगों का यहाँ पे ये पूछता है कि जो पहले से अध्यक्ष हैं, मतलब कि पैक्स के सदस्य हैं। तो जब इतना हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए आगे क्या करना है कि नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद जो अगला स्टेप है तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स का जो है डिटेल्स वो खुल करके आएगा। तो हमें इसमें अपना जो भी बैंक का नाम होगा उस पर क्लिक करके बैंक के नाम को यहाँ पे चूज करना है, आईएफएससी कोड लिखना है, यहाँ पे ब्रांच कोड लिखना है, ब्रांच का नाम लिखना है और यहाँ पे अकाउंट नंबर को सही सही लिखना है। लिखने के बाद यहाँ पे जो भी आपका पासबुक होगा उसका फोटो खींच करके इस पर अपलोड करना है। अपलोड होने के बाद यहाँ पे गो होम पर क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे ही गो होम पर क्लिक कीजिएगा तो आपका जो भी स्टेप होगा वह सारा क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो जितना ऐसे हो जाएगा तो अब नीचे आइएगा तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। जैसे जो आपका लास्ट यहाँ पे दिया हुआ है सदस्य फॉर्म के लिए अंतिम रूप दे, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो अगला स्टेप है कुछ इस प्रकार से आएगा। तो आपको यहाँ पे कहाँ पे क्लिक करना है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है क्लिक here to preview पे क्लिक करके यहाँ पे गेट ओटीपी फॉर फाइनलाइज पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपका ओटीपी जाएगा मोबाइल पे और ये आपका फाइनलाइज हो जाएगा। तो अब जैसे यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा फाइनल सबमिट, तो आगे हमें क्या करना है कि नीचे आइएगा तो कुछ इस प्रकार का आपका सहमति पत्र जो है वो आपका आएगा। तो इसे लेकर के जब आपका जब फाइनलाइज कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार का प्रिंट आउट निकलेगा। तो यह निकलने के बाद देखिए अब क्या करना है, मेन यहीं पे चालू होता है कि जब ऐसा हो जाएगा तो आपको देखिए क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि सदस्यता फॉर्म भरने के बाद प्रपत्र फाइव और घोषणा पत्र प्रिंट कर लें और अपना हस्ताक्षर करके प्रपत्र फाइव और घोषणा पत्र A R C ऑफिस में जमा करें। मतलब कि एआरसीएस का मतलब होता है कि सहायक निबंधक सहयोग समिति कार्यालय में को कहते हैं, जो प्रमंडल स्तर पर होता है। जी हाँ दोस्तों, ये प्रमंडल स्तर पर होता है। अधिक जानकारी के लिए अपने प्रखंड के बी एस सी ओ प्रखंड सहकारिता प्रशासन पदाधिकारी जो होते हैं, प्रसार पदाधिकारी, उनसे संपर्क कर सकते हैं। तो ये सब फॉर्म वहीं पे आपका अपलोड होगा और वहीं से आपका जो भी सहमति है वो सब होगा और वहीं से आपका नाम आपके पैक्स में ऐड होगा। तो यह संपूर्ण जानकारी थी कि हम किस प्रकार से फॉर्म को अप्लाई करना है, इसका वेबसाइट कौन सा है, क्योंकि हम पहले से यहाँ पे अप्लाई कर चुके हैं इसलिए हमारे अकाउंट पे अप्लाई नहीं हुआ है। तो आपको हम सब कुछ बता चुके हैं किस प्रकार से अप्लाई करते हैं और सब कुछ यहाँ पे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में टॉपिक के साथ। टाटा, गुड बाय।